नमस्कार, आज हम सोयाबीन की बहुत ही स्वादिष्ट कुरकुरी shahi tikki बनाएँगे। वैसे तो आलू की टिक्की आप ज़रूर घर पर बनाते होंगे, लेकिन आज हम एकदम नए तरीके से सोयाबीन की shahi tikki बनाएँगे। यह टिक्की बहुत ही स्वादिष्ट और कुरकुरी बनती है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। इस नाश्ते को आप घर पर कभी भी बना सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं टिक्की बनाना। उसके लिए हमने यहाँ पर 50 ग्राम सोयाबीन लिए हैं। तो सबसे पहले हम सोयाबीन को भिगोएंगे। तो सोयाबीन को हम एक बड़े बाउल में डालेंगे। सोयाबीन को भिगोने के लिए हमने यहाँ पर एक लीटर गर्म पानी लिया है। पानी हमने पहले से गर्म करके लिया है। गर्म पानी से सोयाबीन जो है वो जल्दी से फूल जाएँगे। सोयाबीन को हम पानी में डुबो देते हैं। अब इसे हम ढककर 10 मिनट के लिए साइड में रख देते हैं, जिससे सोयाबीन पानी में अच्छे से फूल जाए। तब तक हम नाश्ते के लिए चटनी बना लेते हैं। चटनी के लिए पहले हम जार में डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। इसके बाद डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, तीन से चार कलियाँ लहसुन, तीन से चार हरी मिर्च, एक छोटी चम्मच अमचूर पाउडर। आप चाहें तो इसकी जगह नींबू का रस डाल सकते हैं। इसके बाद थोड़ा सा भुना हुआ चना डालेंगे। इसका छिलका हमने साफ कर दिया है। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और थोड़ा सा पानी डालकर चटनी को हम पीस लेते हैं। चटनी हमने पीस लिया है। अब इसे कटोरी में निकाल लेते हैं। नाश्ते के लिए चटनी तैयार है। अब इसे हम ढककर एक साइड में रख देते हैं। लगभग 10 मिनट के बाद यहाँ पर सोयाबीन अच्छे से फूल गया है। आप देख सकते हैं ये अंदर तक अच्छे से पानी सोख लिया है। अब इसे हम पीसेंगे। सोयाबीन का पानी निचोड़ कर हम जार में डालेंगे। पूरे सोयाबीन को हम इसी तरह पानी से निचोड़ कर निकाल लेते हैं। अब इसमें डालेंगे एक कप भीगी हुई चने की दाल, आधा कप चने की दाल चार घंटे के लिए हमने पानी में भिगो कर रखा था। दाल फूलने के बाद एक कप हो गया है। अब इसी में हम डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, चार से पाँच कलियाँ लहसुन और इसमें हम थोड़ा से पानी डालकर सोयाबीन और दाल को पीस लेते हैं। बहुत ज़्यादा हम इसमें पानी नहीं डालेंगे क्योंकि हमें इसे सूखा ही पीसना है। दाल और सोयाबीन दोनों पीस गए हैं। अब इसे हम एक बाउल में निकालेंगे।
अब इसमें हम डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब सारे चीज़ों को हम अच्छे से हाथ से मिला लेते हैं। आप चाहें तो इसमें और भी मसाले डाल सकते हैं, जैसे कि धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला, ये सब मसाले डालकर मिला सकते हैं। सारे चीज़ों को हमने मिलाकर मिश्रण तैयार कर लिया है। अब इसका हम टिक्की बनाएंगे। तो पहले इसमें से हम थोड़ा सा लोई लेंगे और फिर इसे गोल करते हुए चपटा करके टिक्की बनाएंगे। इसी तरह से हम पूरे मिश्रण का टिक्की बनाएंगे। हम सारे टिक्की इसी तरह एक साइज़ की बनाएंगे, लेकिन आप अपने हिसाब से इसको छोटे या बड़े साइज़ की बना सकते हैं। अब टिक्की को हम फ्राई करके दिखाते हैं। टिक्की फ्राई करने के लिए तेल हमने पहले से गर्म कर लिया है। अब एक बार में हम चार से पाँच टिक्की पैन में डालेंगे। गैस को हमने मीडियम में रखा है। टिक्की को हम मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे, जिससे अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए। इसके ऊपर से हम थोड़ा-थोड़ा गरम तेल डालेंगे, जिससे टिक्की ऊपर से भी थोड़ा टाइट हो जाए। अब एक तरफ से टिक्की फ्राई हो गए हैं, तो अब इसे हम धीरे-धीरे पलट देते हैं। टिक्की को हम इसी तरह तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये दोनों तरफ से अच्छे से सुनहरे रंग में न हो जाए। अब टिक्की दोनों तरफ से सुनहरे रंग में फ्राई हो गए हैं, तो अब इसे हम निकाल लेते हैं। इसी तरह हम बाकी बचे हुए टिक्की को फ्राई करेंगे। ना तो इसे हम बहुत तेज़ आंच पर फ्राई करेंगे और ना ही इसे हम धीमी आंच पर फ्राई करेंगे। टिक्की को हम मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे। मीडियम आंच पर टिक्की फ्राई करने से ऊपर से क्रिस्पी और करारे बनेंगे और ये अंदर तक अच्छे से पक भी जाएंगे। ये भी टिक्की सुनहरे रंग में फ्राई हो गए हैं, तो इसे भी हम उसी प्लेट में निकालेंगे।
पूरे टिक्की को हमने फ्राई कर लिए हैं। आप देख सकते हैं इस तरह से हमारे सोयाबीन की shahi tikki बनी है। ये दिखने में एकदम क्रिस्पी और करारे लग रहे हैं। एक पीस तोड़कर हम आपको दिखाते हैं। बहुत ही क्रिस्पी shahi tikki हमारे बने हैं। अगर आप हरी चटनी नहीं बनाए हैं तो इसे आप टोमेटो केचप के साथ भी खा सकते हैं। यह टिक्की खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। नाश्ता तो आप घर पर बहुत बनाते होंगे, लेकिन एक बार इस तरीके से सोयाबीन की टिक्की ज़रूर बनाकर ट्राई करें। यह टिक्की आपको बहुत ही पसंद आएगा।